Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज 28 जनवरी को RRB NTPC के शिफ्ट वन का एग्जाम जो है वो खत्म हो चुका है। इसके सभी जीके, जीएस और Current Affairs के क्वेश्चन जो इस एग्जाम में पूछे गए, इन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। यहाँ पर डेली आपको RRB NTPC exam का एनालिसिस कराया जाता है। 28 दिसंबर से लेकर के अब तक जितनी भी परीक्षाएं हुई है, इन सभी परीक्षाओं का, यानी 28 दिसंबर से लेकर 27 जनवरी तक के अब तक के सभी क्वेश्चंस का PDF फाइल जो है हमारे एंड्रॉयड ऐप पर अवेलेबल है। आप इस एंड्रॉयड ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी हमने इसका डायरेक्ट लिंक दिया गया है, जहां से आप उसे डायरेक्ट डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर भी वो आपको अवेलेबल है। इस पर आपको हमारा सभी PDF जो है, जितना भी हमने अब तक PDF प्रोवाइड किया है वो आपको मिलेगा। जो लोग चैनल से अब तक नहीं जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। देखिए, सवाल पूछा गया है डब्ल्यूटीओ के अध्यक्ष कौन हैं? रॉबर्ट एजविडो, ये जो डब्ल्यूटीओ के अध्यक्ष हैं। डीआरडीओ का मुख्यालय पूछा गया है कि कहाँ पर है। हर दिन आपको हम बताते हैं Current Affairs में जो रिवीजन होता है, जब भी अभी लगातार डीआरडीओ के बारे में हमने कई दिन बताया है, इसकी स्थापना, इसका मुख्यालय, इसके वर्तमान में चीफ कौन है, हर चीज़ आपको डेली बताया जाता है। तो मुख्यालय पूछ दिया गया है, नई दिल्ली में है डीआरडीओ का मुख्यालय। महात्मा गांधी से संबंधित सवाल पूछा गया है कि महात्मा गांधी ने किस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ये महात्मा गांधी का आखिरी और पहला अधिवेशन था, ठीक है, पहला और आखिरी, जो कि बेलगांव में हुआ था, 1924 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, नीति, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं। नीति यहाँ पर आयोग होगा। नीति आयोग के अध्यक्ष जो होते हैं वो कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। यानी अगर बात करें अभी प्राइम मिनिस्टर कौन है, नरेंद्र मोदी है, ठीक है। तो नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री हैं और यही नीति आयोग के अध्यक्ष भी हैं, ठीक है। इसके बाद पूछा गया मैन बुकर भारत में किसको नहीं मिला है। तो देखिए, ये ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन है, जब तक आपके सामने ऑप्शन नहीं होगा इस क्वेश्चन का आंसर करना संभव नहीं है। देखिए, जिनको मिला है उनके नाम यहाँ पर हमने लिख दिया है। अरुंधति रॉय को मिल चुका है मैन बुकर, किरण देसाई को मिल चुका है, अरविंद अडिगा को मिल चुका है, सलमान रश्दी को मिल चुका है। तो इनके अलावा जो लोग होंगे उनको मैन बुकर नहीं मिला और ऐसा कोई एक ही ऑप्शन होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए, गूगल का प्रोडक्ट कौन सा नहीं है। तो गूगल के बारे में आप सबको पता है, गूगल जो है उसके कई सारे प्रोडक्ट हैं, जैसे जीमेल, यूट्यूब, आईट्यून जो है ये गूगल का प्रोडक्ट नहीं है, ये किसका है? एप्पल का प्रोडक्ट है, ठीक है। एप्पल यानी आप अगर बात करें तो ये किसका है? बिल गेट्स की जो कंपनी है जो आईफोन बनाती है उसका प्रोडक्ट है, ठीक है। तो आईट्यून किसका प्रोडक्ट है? आप एप्पल कह देंगे उसको, ठीक है। यानी ये जीमेल का प्रोडक्ट, गूगल का प्रोडक्ट नहीं है। जीमेल के, जीमेल के साथ साथ जैसे यूट्यूब है, जीमेल है, गूगल ड्राइव है, ये सब किसका प्रोडक्ट है? गूगल का प्रोडक्ट है, ठीक है। गूगल क्रोम भी इसी का प्रोडक्ट है।
इसके अलावा आप और याद रखिए, इसके साथ साथ जो गूगल के प्रोडक्ट हैं, जैसे गूगल डुओ है, ठीक है, यूट्यूब स्टूडियो है, ये सारे किसके प्रोडक्ट हैं? गूगल के प्रोडक्ट हैं। इसके बाद आगे आपसे सवाल पूछा गया, अरावली पहाड़ियाँ किस राज्य से नहीं लगती हैं? अरावली की जो पहाड़ियाँ हैं वो किस राज्य से नहीं लगती? ऑप्शन महाराष्ट्र दिया गया था तो महाराष्ट्र करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो अरावली की पहाड़ियों के क्षेत्र हैं वो हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और गुजरात हैं। ये सभी जो है अरावली क्षेत्र हैं और यहाँ पर अरावली पहाड़ियाँ जो हैं वो लगती हैं। तो इन राज्यों के अलावा जो भी रहेगा ऑप्शन में वही आंसर होगा। महाराष्ट्र ऑप्शन में दिया गया था तो इसलिए करेक्ट आंसर महाराष्ट्र हो जाएगा। इसके बाद सी एस I R के महानिदेशक कौन है ये पूछा गया है। तो सी I S R का सबसे पहले तो फुल फॉर्म जान लीजिए, council of scientific and industrial research इसको बोलते हैं सी एस I R को। इसके महानिदेशक वर्तमान में यानी डी जी जो इसके हैं वो कौन है? शेखर सी मांडे। अगर बात करें इसके अध्यक्ष आपसे पूछ दे कि इसके अध्यक्ष कौन है, तो देखिए इसके अध्यक्ष हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। पीएम मोदी जो है वो इसके अध्यक्ष हैं। इस चीज़ को अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा, आगे आपसे सवाल पूछा जा सकता है। जूल किसका मात्रक है ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो जूल जो है वो इस तरह से लिखा जाता है, जूल का मात्रक इंग्लिश में इस तरह से जूल होता है। जूल का जो मात्रक है वो किसका मात्रक है? ऊर्जा का मात्रक है। इसके बाद देखिए आगे सवाल पूछा गया, सुंदरवन डेल्टा किस नदी के द्वारा बनता है? तो सुंदरवन डेल्टा जो है गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनता है। तो ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी को आपको याद रखना है। आगे सवाल पूछा गया है, नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम क्लोराइड होता है। हो सकता है ये पूछ दिया हो कि नमक का रासायनिक सूत्र क्या है, ये भी पूछ दे, तो आपको याद रखना है सूत्र होता है इसका NaCl, ठीक है। NaCl नमक का जो है वो सूत्र होता है और सोडियम क्लोराइड इसको कहा जाता है। BSE यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज किस सड़क पर स्थित है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो दलाल स्ट्रीट के नाम से हम लोग जानते हैं इसको, करेक्ट आंसर हो जाएगा दलाल स्ट्रीट। इसके बाद है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान किस पार्टी से संबंध रखते हैं? इसका आंसर हो जाएगा तहरीक इंसाफ पार्टी। पाकिस्तान के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री इमरान खान हैं, इनकी पार्टी का नाम पूछा गया है तहरीक इंसाफ पार्टी। मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ पर हुई थी, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो देखिए बांग्लादेश ढाका के अंदर, ढाका में जो कि बांग्लादेश में है, इसकी स्थापना की गई थी मुस्लिम लीग की स्थापना। आप लोग कमेंट करके बताइए कि इसकी स्थापना कब हुई थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को कौन सी नहर जोड़ती है? तो नहर पूछी गई है कि कौन सी नहर प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है, तो पनामा नहर इसका आंसर हो जाएगा।
कैट फैमिली का नाम पूछा गया है। कैट जो है वो किस फैमिली से बिलोंग करती है? फेलिडा से बिलोंग करती है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, अक्टूबर 2020 तक भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो अक्टूबर 2020 तक भारत के उपराष्ट्रपति का नाम एम वेंकैया नायडू आपको याद रखना है। इसके बाद है, कौन सा अभ्यारण्य एक सिंग वाले गैंडा के लिए जाना जाता है यानी प्रसिद्ध है? तो काजीरंगा जो अभ्यारण्य है वो एक सिंग वाले गेंडा के लिए फेमस है यानी प्रसिद्ध है। तो आंसर हो गया काजीरंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि इनमें से बंगाल का विभाजन के समय वायसराय कौन था? तो देखिए बंगाल का विभाजन जब हुआ था उस समय वायसराय जो थे लॉर्ड कर्जन उस समय वायसराय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 का पद्म भूषण किस वैज्ञानिक को दिया गया है? हमने आपको कई बार बताया पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री, इससे लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं। पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री, इससे लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं। इसको आप अच्छी तरह से याद रखिए। 2019-2020 का जो दिया गया है, अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो भी बनाई थी जो इस आई बटन पर आपको मिल जाएगी, ठीक है। 2020-21 में जो अभी हाल ही में 2021 के गणतंत्र दिवस के अवसर पर जो ये पद्म पद्मश्री और पद्म भूषण और पद्म विभूषण दिया गया है, उनके सभी नाम आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर आंसर हो जाएगा M S Nambi Narayan. S Nambi Narayan को पद्म भूषण दिया गया था 2019 का, ठीक है। इसके बाद फीफा वर्ल्ड कप सबसे ज़्यादा बार किसने जीता है? फीफा वर्ल्ड कप जो कि फुटबॉल का वर्ल्ड कप है, ये सबसे ज़्यादा किसने जीता है? ब्राज़ील, इसका आंसर हो जाएगा। आगे आपसे सवाल पूछा गया लोकसभा में कितने सदस्य होते हैं? तो आंसर हो जाएगा पाँच सौ बावन। आपको मालूम होना चाहिए कि अगर कोई क्वेश्चन, ठीक है, गलत है या लगता है आपको कि किसी क्वेश्चन में गलती है, ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए उसका सीरियल नंबर, ताकि हम उसको PDF से रिमूव कर दें। किसी क्वेश्चन पर भी अगर आपको डाउट है, अगर आप कंफर्म कहते हैं कि उस क्वेश्चन को नहीं पूछा, जिसकी संख्या ज़्यादा से ज़्यादा आएगी, हो सकता है मान लीजिए ये सवाल ना पूछा गया हो, तो इसकी 22 नंबर क्वेश्चन के अगर कई लोग कहते हैं कि नहीं पूछा गया, तो हम उसको जो शाम को PDF फ़र्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट का कंबाइन करके दिया जाता है, वहाँ से इस क्वेश्चन को हटा दिया जाएगा। इसरो किस जगह से सैटेलाइट लॉन्च नहीं करता? अब यहाँ पर कई सारी ऐसी चीज़ें आपको याद रखनी होगी, जैसे देखिए सतीश धवन से करता है, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर आपको इस तरह के कई नाम होंगे, तो ऑप्शन में जब तक ऑप्शन आप यहाँ पर हमें नहीं देंगे, इस क्वेश्चन का आंसर हम नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ से क्योंकि नहीं करता है ये पूछा गया है, ठीक है, तो इसलिए ऑप्शन इस क्वेश्चन का जरूर आप लोग बताइए। भारत के किस प्रधानमंत्री की आयु सबसे अधिक थी? तो जो प्रधानमंत्री बने थे मोरारजी देसाई, इनकी आयु सबसे अधिक थी। यानी सवाल इस तरह से पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक उम्र में प्रधानमंत्री कौन बने थे, तो याद रखिएगा मोरारजी देसाई। इसके बाद कंपाइलर से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था कंप्यूटर का, ठीक है, ये क्या क्वेश्चन था ये भी क्लियर नहीं है, इस क्वेश्चन के बारे में अगर किसी को नॉलेज है तो ज़रूर बताइए। एक क्वेश्चन पूछा गया हेक्साडेसिमल में नंबर कौन कौन से होते हैं, तो देखिए जीरो से लेकर नाइन तक, यानी zero one two three four five six सेवन एट नाइन, ये तो नौ संख्या हो गई, दस संख्या हो गई, तो ये दस हो गए, प्लस ए से लेकर एफ तक होता है, A B C D E और एफ, तो ये पाँच हो गए, ठीक है, तीन और ये छः हो गए, तो दस प्लस छः कितने होते हैं, सोलह। टोटल नंबर की संख्या अगर आपसे पूछे तो आंसर होगा हेक्साडेसिमल में कितने होते हैं, सोलह, और ये नंबर है जीरो से नौ और ए से एफ, ये टोटल संख्याएं जो आपको याद रखनी है। इसके बाद यूएसए और रसिया में कौन सी जल संधि जोड़ती है, यूएसए और रसिया को यानी अमेरिका और रूस को कौन सी जल संधि जोड़ती है, आंसर हो जाएगा बेरिंग जल संधि, ठीक है। देखिए शाम को जब सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस होगा उस वक्त हम लोग फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों के क्वेश्चंस देखेंगे। और मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि अब तक जितनी भी एनालिसिस हुई है अट्ठाईस दिसंबर से लेकर अब तक की सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी तक की, इन सभी एनालिसिस को एक बार आप रिवाइज ज़रूर करें, क्योंकि क्वेश्चन अब यहाँ पर ज़्यादातर क्वेश्चन लगभग पचास परसेंट क्वेश्चन जो है वो अब रिपीट होने लगे हैं। यानी ऐसा नहीं कि एक ही शिफ्ट में से पचास परसेंट क्वेश्चन आ गए, जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं उनमें से लगभग fifty question, fifty percent question जो है वो फिर से पूछे जा चुके हैं हर शिफ्ट में, अलग अलग शिफ्टों में। तो आप याद रखिए कि आपके शिफ्ट में भी चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे होंगे जो पीछे आने वाली शिफ्टों, पीछे में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उससे आपको रिपीट होने की संभावना उस शिफ्ट में बहुत ज़्यादा होगी। और जैसे जैसे एग्जाम करीब आएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो होते हैं स्टैटिक जीके के वो लिमिटेड होते हैं, Current Affairs के क्वेश्चन हो सकते हैं ज़्यादा हों, लेकिन स्टैटिक जीके के क्वेश्चन लिमिटेड होते हैं, उनकी संख्या सीमित होती है और वो क्वेश्चन रिपीट होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो ग्रुप डी के एग्जाम के लिए और RRB NTPC के एग्जाम के लिए हम टेस्ट सीरीज भी लेकर के आ रहे हैं, जो दिन में आपको डेली एक टेस्ट कराया जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं इसको बहुत जल्द हम लोग शुरू करेंगे। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you so much आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।